Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है urgent channeling for twin flames. प्रियो, जैसे कि आप जानते हैं कि twin flame journey एक आध्यात्मिक जर्नी है, सोल की जर्नी है और इसमें आत्माएं इस धरती पर इसलिए आती है ताकि मोक्ष को प्राप्त करे, अपने उद्देश्य को पहचाने और मदर अर्थ को सर्व कर सके। जो दो आत्माएं हैं, शिव और शक्ति का रूप है अर्धनारेश्वर, और इसमें जो एक आत्मा दूसरे की सहायता करती है ताकि वो अपने उद्देश्य से जुड़े, जागृति को प्राप्त करे और अपने मिशन को जाने, उस उद्देश्य को पाए जिसके लिए वो इस धरती पर आया है। तो इस प्रकार ये जर्नी चलती है, लेकिन कुछ लोग कहीं ना कहीं इस जर्नी में स्टक हो जाते हैं क्योंकि इस जर्नी के बारे में वो ज़्यादा नहीं जानते और बहुत समय के बाद उन्हें ये जर्नी पता चलती है। लेकिन सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात ये है कि जब आपको पता चलता है कि इस जर्नी को पूरा करने के लिए inner work करना है, तो ये सबसे अच्छा मार्ग है क्योंकि इसके द्वारा आप स्वयं को बैलेंस कर सकते हैं, हील कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं और इसके द्वारा ही आपकी सहभागी आत्मा भी जागृत होगी और उसकी भी जर्नी पूरी होगी। तो इस twin flame journey में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो मैं बताना चाहती हूँ। पहला है, स्वयं को परिवर्तित कीजिए। आप में से बहुत से लोग ये कहते हैं कि हमारा ट्विन बदलता नहीं, हम चाहे कितना भी inner work कर ले वो वैसा ही रहता है। प्रियो, सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आप ठहरे हुए हैं, वेटिंग के एनर्जी में हैं और आपने ये मनोदशा बना रखी है कि आपका ट्विन बदलेगा या परिवर्तित होगा, तो ऐसा नहीं है। आपका ट्विन आप ही हैं। आपका ट्विन तो आपका आईना है जो आपकी सारी उन कमियों को या कमजोरियों को बताएगा जिस पर आपको काम करना है। तो कभी भी वेट मत कीजिए कि वो परिवर्तित होगा। इसमें inner work का जो काम है आपको दिया गया है, तो स्वयं पर काम करिए, खुद पर फोकस कीजिए और स्वयं को परिवर्तित करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आप मेडिटेशन, साधना, ध्यान आदि करेंगे, वैसे वैसे आपका इनर डीएमडीएफ बैलेंस होने लगेगा और जो काम आप खुद पर कर रहे हैं उसका इफेक्ट आपके ट्विन पर भी पड़ेगा।
याद रखिए, आपके परिवर्तित होने से आपका ट्विन भी परिवर्तित होगा। इसलिए इस जर्नी में महत्वपूर्ण यही है कि आपको खुद पर काम करना है। सामने वाले की ओर मत देखिए कि वो क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। उसे तो मालूम भी नहीं है कि ये twin flame journey में है, लेकिन आपको पता है कि twin flame journey क्या होती है। इसलिए खुद पर काम आपको करना है, क्योंकि आपके जीवन में जो बदलाव होगा उसी से आपके ट्विन के जीवन में भी बदलाव होगा। जैसे जैसे आप स्वयं को हील करेंगे, बैलेंस करेंगे, कंप्लीट करेंगे, उसका प्रभाव उस पर भी पड़ेगा।
दूसरा है डार्कनेस और इश्यूज़ को क्लियर करना। आप जानते हैं कि जब आपका ट्विन आता है तो आपको ट्रिगर करता है और वो आपकी उन्हीं कमजोरियों को बाहर निकालेगा जो आपके भीतर है, जो विशेषकर आपको भी मालूम नहीं है। लेकिन इस प्रकार ट्विन आपको ट्रिगर करके इन बातों की ओर आपका ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं कि उसे क्लियर करो और अपनी जर्नी में आगे बढ़ो। मूलभूत रूप से काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये वो अशुद्धियाँ हैं, डार्कनेस हैं, जो हर मनुष्य के भीतर होती है। लेकिन इसी पर काम करके इसे या तो आप कम कर सकते हैं या क्लियर कर सकते हैं। लेकिन इसे कम करने के लिए भी समय लगता है। एक समय में इतने सारे इश्यूज़ क्लियर नहीं होते, धीरे-धीरे करके एक-एक पर काम करना पड़ता है। और जब आप इन पर काम करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि पहले आपको एंगर इशू था और बहुत ज़्यादा आप एंगर में आ जाते थे, ट्विन से या किसी और से वाद विवाद में पड़ जाते थे। लेकिन जब आप खुद पर काम करेंगे, स्पिरिचुअल ग्रोथ करेंगे, तो आपको ये परिवर्तन खुद के अंदर दिखाई देगा कि आपके ये इश्यूज़ कम होते जा रहे हैं। पहले बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था, लेकिन अब कुछ समय में ही आप शांत हो जाते हैं और इतनी समझदारी आ गई है कि अब सामने वाले से आप विवाद भी नहीं करते। तो ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि आप इस जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं, स्पिरिचुअल ग्रोथ कर रहे हैं। इस प्रकार से धीरे-धीरे करके आपके ये सारे डार्कनेस और इश्यूज़ क्लियर होते जाते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी इंसान को ज़िंदगी में कभी भी क्रोध आएगा ही नहीं, आता है, लेकिन अब आपने खुद को हील कर लिया है, बैलेंस कर लिया है, जिससे क्रोध आ तो रहा है लेकिन बहुत कम समय में वो शांत हो जाता है। तो इससे आप खुद को जान सकते हैं कि किस प्रकार आप इस आध्यात्मिक जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं और आपकी ये सारी अशुद्धियाँ धीरे-धीरे करके कम होती जा रही है।
तीसरा है कुंडलिनी राइज करना। विशेषकर जो आध्यात्मिक यात्रा में चल रहे हैं या twin flame journey में चल रहे हैं, तो उसमें सेवन चक्र मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है और इसमें इसकी क्लिनजिंग की जाती है, इसे हील किया जाता है, बैलेंस किया जाता है। हालांकि किसी भी इंसान के हर चक्र ब्लॉकेज नहीं होते, कुछ विशेष चक्र होते हैं जिसमें ब्लॉकेजेस होते हैं और उसे क्लियर करना पड़ता है। कुछ लोग जैसे कहते हैं कि हमने सेवन चक्र मेडिटेशन शुरू तो किया था, लेकिन कुछ समय के बाद हम बीमार पड़ गए और हमने इसे छोड़ दिया। तो यहाँ पर ये जानना आवश्यक है कि यदि आप twin flame journey में हैं तो सेवन चक्र मेडिटेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इससे ही आपकी एनर्जी फ्लो होगी, इससे ही आपका इनर डीएमडीएफ बैलेंस होगा, डिवाइन से सोल मर्जिंग होगी। क्योंकि कुंडलिनी राइज होना बहुत ज़रूरी है twin flame journey में, तभी आप इस जर्नी में आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन कुछ लोग एक प्रकार से अपने आप से ही इसे करने की कोशिश करते हैं, कभी-कभी ये जोखिमपूर्ण भी हो जाता है, लेकिन कुछ लोग अपने तरीके से इसे कर भी लेते हैं। लेकिन यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कुंडलिनी के विषय में हम कैसे कार्य करें, तो किसी अच्छे विशेषज्ञ से राय लीजिए और उनके अनुसार ही आप इस पर काम करें, तो आपकी कुंडलिनी राइज होगी और इसके द्वारा आप हाई वाइब्रेशन में जाएंगे और इसके द्वारा आपकी ये जर्नी बहुत सरल हो जाएगी। चौथा है inner work कंटिन्यू रखें। जैसा कि आप जानते हैं कि एक मनुष्य को अपने आप को जीवित रखने के लिए अपने शरीर को एक भोजन देना पड़ता है, भौतिक भोजन। उसी प्रकार अपनी सोल के ग्रोथ के लिए भी उसे आत्मिक भोजन देना पड़ता है और वो आपके inner work से उसे मिलता है। क्योंकि इंसान के जीवन में बहुत से चैलेंजेस आते हैं और उन चैलेंजेस का सामना करते हुए वहाँ से निकल जाने के लिए आपको स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है और वो तभी आपके पास होगी जब आप inner work कर रहे हैं, जब आपने खुद को हील और बैलेंस कर रखा है, और इसी के द्वारा आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी होती है। तो यदि आप inner work करते हैं और अपने उद्देश्य से जुड़ते हैं और आपकी जर्नी पूरी हो जाती है, आप पूरी रीति से अवेकनिंग में आ चुके हैं, तो inner work continue रखें और अपनी सहभागी आत्मा के लिए इसे जारी रखें, क्योंकि आपकी अवेकनिंग से उनकी अवेकनिंग जुड़ी हुई है।
आपकी जर्नी से उनकी जर्नी जुड़ी हुई है, दोनों की एक ही जर्नी है। तो जैसे जैसे आप खुद पर काम करते हैं वो हील होते जाते हैं, बैलेंस होते जाते हैं, चेतना के स्तर पर आगे बढ़ते जाते हैं। इसलिए कभी भी inner work करना ना छोड़ें। यदि आपकी अवेकनिंग हो चुकी है, आप अपने उद्देश्य से जुड़ चुके हैं, तब भी आपको inner work जारी रखना है अपनी सहभागी आत्मा के लिए, ताकि वो भी जागृत हो और उसकी भी जर्नी पूरी होए।
पांचवा है अनकंडीशनल लव का भाव। अनकंडीशनल लव यानी कि निस्वार्थ प्रेम, जो ईश्वर का स्वभाव है। डिवाइन हमेशा अनकंडीशनल लव में होते हैं, वननेस में होते हैं और इसके द्वारा आप ईश्वर को जानते हैं, क्योंकि ईश्वर ही प्रेम है और प्रेम ही ईश्वर है। तो जब आप अनकंडीशनल लव में होते हैं तो आपका ट्विन भी इसी भाव में होता है, क्योंकि वो आपको मिरर करता है। ईगो एक ऐसा इशू है जो बनते हुए रिश्ते को भी तोड़ देता है, इसलिए ईगो इशू को सबसे ज़्यादा हील करने की ज़रूरत है, उसे क्लियर करने की ज़रूरत है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ट्विन में जो वाद विवाद और झगड़े होते हैं वो ईगो, एंगर, जेलसी, इन सारी बातों की वजह से होते हैं। तो जब आप अनकंडीशनल लव में आते हैं तो आप जानते हैं कि आपका ट्विन कोई और नहीं, आप ही हैं, और उसके बाद आपका ट्विन भी उसी भाव में आ जाता है और इसी से रियूनियन का योग भी बनता है। तो अनकंडीशनल लव में स्थायी बने रहें और इसके द्वारा डिवाइन की प्रेजेंस को अपने आप में महसूस करें और अपनी इस जर्नी को पूरा करें। तो ये वो सारी बातें हैं जो एक twin flame journey में चलते हुए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।